हेलो गाइस, मैं drishanhusen और आप देख रहे हैं MEDISHAN MEDICOS। आज मैं बात करने जा रहा हूँ nausea and vomiting के बारे में। ये क्या होता है, इसके क्या कारण होते हैं, इसके क्या लक्षण होते हैं और इसका क्या इलाज करना चाहिए, ये सब मैं बताऊंगा अपने इस वीडियो में। तो मेरे वीडियो को लास्ट तक देखें। तो सबसे पहले बात करते हैं nausea and vomiting होता क्या है। Nausea का मतलब होता है जी घबराना और vomiting का मतलब होता है उल्टियाँ होना। ये किसी इन्फेक्शन की वजह से या फिर और भी कई कारणों की वजह से लोगों में हो सकता है। गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल कंटेंट्स का ओरली बाहर आना। इंडाइजेशन में जब फूड स्टमक में डाइजेस्ट नहीं होता है तब उल्टी से बाहर आता है। ऐसा डायरिया वाली कंडीशन में भी होता है। तो बात करते हैं इसके कॉजेज़ के बारे में, क्या कारण होते हैं जिसकी वजह से लोगों में nausea and vomiting की कंडीशन हो जाती है। इसका जो मेन कारण होता है वो होता है इंडाइजेशन का रहना। जिन लोगों का खाना पेट में जाने के बाद अच्छी तरह से पच नहीं पाता है तो बॉडी उसको ओरली बाहर निकाल देती है, तो इस कंडीशन को ही vomiting कहते हैं। कुछ लोगों में मोशन सिकनेस की प्रॉब्लम होती है। जो लोग ट्रेवलिंग करते हैं तो उनका जी घबराने लगता है और फिर बाद में उनको उल्टियाँ भी शुरू हो जाती हैं। मॉर्निंग सिकनेस भी कुछ लोगों में nausea and vomiting का कारण हो सकता है, जैसे कि प्रेग्नेंट लेडीज़ को मॉर्निंग में सुबह उठते ही उनको nausea and vomiting की कंडीशन हो जाती है। कई लोगों में कुछ दवाओं की वजह से भी उनको nausea and vomiting की प्रॉब्लम होने लगती है। इसके अलावा और भी कारण हो सकते हैं, जैसे कि किसी तरह का इन्फेक्शन का हो जाना, एक्यूट गैस्ट्राइटिस हो जाना, इंटेस्टाइनल ऑब्स्ट्रक्शन का हो जाना, फूड पॉइजनिंग हो जाना, हेड इंजरी होना, वायरल हेपेटाइटिस का होना, वायरल गैस्ट्रोएंटेराइटिस का होना, सर में किसी तरह की चोट का लग जाना या फिर कोई दिमागी बुखार या फिर कोई ब्रेन में इन्फेक्शन का हो जाना। इसके अलावा और भी कारण हो सकते हैं। तो बात करते हैं इसके सिम्टम्स के बारे में। इसके क्या लक्षण होते हैं? पेट में दर्द होता है, फीवर आने लगता है, सर में दर्द होता है, चक्कर आते हैं, पल्स रेट बढ़ जाती है, मुंह सूखने लगता है, पानी की कमी हो जाती है, सीने में दर्द होने लगता है, सुस्ती रहती है और ज़्यादा नींद आने लगती है। इसके अलावा और भी लक्षण हो सकते हैं। तो बात करते हैं इसके ट्रीटमेंट के बारे में। Nausea and vomiting का क्या इलाज करना चाहिए? Nausea and vomiting कई कारणों की वजह से लोगों में होती है, इसीलिए कारण का पता लगाकर उसके बेस पर ही इसका ट्रीटमेंट करना चाहिए। अगर किसी व्यक्ति को इंडाइजेशन की वजह से nausea and vomiting की प्रॉब्लम हो रही है तब उसको टैबलेट इमसेट सुबह शाम दी जानी चाहिए। इसमें ऑन्डेनसेट्रॉन होता है फोर एम जी। इसके साथ ही आप गैस को कम करने के लिए आप कैप्सूल दे सकते हैं रबेप्राजोल, इसको भी सुबह शाम खाली पेट दिया जाना चाहिए। इसके साथ ही आप सिरप दे सकते हैं पेंटॉप एम पी एस दो चम्मच सुबह दोपहर शाम दी जानी चाहिए। अगर इतना ट्रीटमेंट देने के बाद भी रिलीफ नहीं मिल रहा है तो पेशेंट को इंजेक्शन रेंटेक टू एम एल, इसमें रेनिटिडिन फिफ्टी एम जी होता है, इसको I am या फिर ड्रिप में लगाया जा सकता है। इसके साथ ही आप injection Emeset two M L I V दे सकते हैं। अगर किसी पेशेंट को लंबे समय से प्रॉब्लम है, उसको डिहाईड्रेशन हो गया है, तो उसको पानी की कमी दूर करने के लिए डी एन एस या फिर आर एल I V infusion दिए जा सकते हैं। अगर पेशेंट को पेट में दर्द होता है तो उसको जीरोडॉल स्पास की टैबलेट सुबह शाम या फिर ज़रूरत पड़ने पर दी जानी चाहिए। अगर किसी पेशेंट को प्रेगनेंसी की वजह से nausea and vomiting हो रही है तब उसको टैबलेट प्रेगडॉक्स दी जानी चाहिए। इसमें doxylamine succinate, pyridoxine hydrochloride फोलिक एसिड होता है। इसकी एक टैबलेट रात को सोने से पहले दी जानी चाहिए। अगर ज़रूरत पड़ती है तो पेशेंट को सुबह शाम भी आप दे सकते हैं। अगर फिर भी रिलीफ नहीं मिल रहा है तो पेशेंट को इंजेक्शन पेरीनॉर्म आईएम दिया जाना चाहिए टू एम एल। साथ ही आप injection Rantac two M L I M दे सकते हैं। अगर पेशेंट को डिहाईड्रेशन हो गया है, उसको पानी की कमी हो गई है, चक्कर आ रहे हैं, बीपी लो है, तब आप उसको नॉर्मल सेलाइन या फिर डेक्सट्रोज आईवी दे सकते हैं। आपको कोई भी दवा लेने से पहले एक बार अपने फार्मासिस्ट या फिर डॉक्टर से सलाह ज़रूर ले लेनी चाहिए। तो दोस्तों आपको समझ में आया होगा nausea and vomiting क्या होता है, इसके क्या कारण होते हैं, इसके क्या लक्षण होते हैं और इसका क्या इलाज होता है। I hope दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आएगा तो मेरे वीडियो को लाइक करें। अगर मेरे चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी प्रेस करें जिससे कि ऐसे वीडियोस आपको हमेशा मिलते रहें।